दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं Matthew arnold की एक फेमस पोएम को डिस्कस करूंगा, long narrative poem Sohrab and Rustum को। इस पोएम को लिखने के लिए, स्टोरी को लिखने के लिए Matthew arnold ने काफ़ी सारे सोर्सेज से हेल्प ली थी, लेकिन सारे ट्रांसलेशंस पढ़े थे, ओरिजिनल लैंग्वेज इनको पढ़नी नहीं आती थी। चलिए शुरू करते हैं, जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छे से ये स्टोरी मैं आपको समझाऊंगा। शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
कहानी तब की है जब ईरान को पर्सिया के नाम से जाना जाता था और वहीं एक बहुत ही ताकतवर सिपाही रहा करता था रुस्तम, जिसने अपने देश को बहुत सारे लुटेरों से बचाया था। उसे शील्ड ऑफ पर्सिया कहा जाता था। उसके रहते हुए उस देश के सारे लोग अपने आप को सेफ समझते थे। मैदान जंग में जब वो लड़ने उतरता था तो उसकी दहाड़ से ही दुश्मन कांप जाता था। उस वक्त पर्सिया का राजा जो था वो था केकवस, और उसका भी यही मानना था कि जब तक हमारे पास रुस्तम मौजूद है हमें कोई नहीं हरा सकता। अब रुस्तम को तहमनी नाम की एक लड़की से प्यार हो जाता है, दोनों शादी कर लेते हैं। लेकिन शादी के बाद पर्शिया के राजा केकवस ने रुस्तम को अपने पास वापस बुला लिया, क्योंकि उसे लगता था कि हम लोग रुस्तम के बिना सेफ नहीं हैं। अब राजा का बुलावा था तो जाना तो पड़ेगा, लेकिन जाते वक्त ये अपनी प्रेग्नेंट वाइफ से मिलकर गया। उसे दुख तो था अपनी वाइफ को इस हाल में छोड़कर जाने का, क्योंकि पता नहीं था कि अब वो कब लौट कर आएगा। लेकिन जाते वक्त ये अपनी वाइफ को एक कीमती पत्थर देता है, कहता है कि हमारा बेटा या बेटी जो भी पैदा हो तो उसके कंधे पर ये पत्थर बांध देना, और हाँ एक बात और कही कि हमारी शादी को राज ही रहने देना, किसी को बताना मत। अब थोड़ा टाइम गुजरता है, तहमीनी को एक बेटा पैदा होता है। बेटा पैदा होने के बाद में उसने ये खबर रुस्तम को नहीं दी, क्योंकि उसे लगता था कि रुस्तम को अगर पता चलेगा कि बेटा हुआ है तो वो अपने साथ ले जाएगा, इसको अपनी तरह लड़ाइयों में लगा देगा और मैं यहाँ अकेली रह जाऊंगी। पति तो जा ही चुका है, बच्चा नहीं खोना चाहती। और रुस्तम को ये खबर भिजवा देती है कि हमारे घर में बेटी पैदा हुई है। बहुत प्रोटेक्शन से अपने बेटे को पालकर जब ये बड़ा करती है तो इसका बेटा भी अपने बाप रुस्तम की तरह बड़ा फाइटर बनता है। खून में तो वही चीज़ थी, लड़ना। दूर दूर तक कोई भी ऐसा योद्धा नहीं था जो इससे लड़ सके। इसके चर्चे चारों तरफ होने लगे थे। एक बार ऐसे ही एक जवान योद्धा से इसकी बहस हो जाती है। वो योद्धा इससे पूछता है कि पहले तुम अपने बाप का नाम बताओ, उसके बाद ही तुमसे लड़ूंगा। क्योंकि रुस्तम जाते जाते इसकी माँ को बोलकर गया था कि किसी को भी अपनी शादी के बारे में मत बताना, इसलिए बाहर की दुनिया तो छोड़ो, खुद Sohrab को भी अपने बाप का नाम मालूम नहीं था। वो जाता है अपनी माँ के पास, जोर देकर अपनी माँ से पूछता है कि मुझे अपने फादर का नाम जानना है। फिर उसकी माँ उसको बता देती है कि तुम महान योद्धा रुस्तम के बेटे हो। रुस्तम को कौन नहीं जानता था, चारों तरफ चर्चे थे। वो अपने बाप का नाम सुनते ही गर्व से फूल जाता है। अगली सुबह Sohrab उसी नौजवान योद्धा के पास लड़ने के लिए जाता है और अपने बाप का नाम बताता है कि रुस्तम का बेटा हूं मैं। एक बार के लिए तो वो सामने वाला योद्धा इसके बाप का नाम सुनकर, रुस्तम का नाम सुनकर डर जाता है कि रुस्तम का बेटा मुझसे लड़ेगा, और वो मुकाबले से पीछे हट जाता है। इसके बाद Sohrab अपने घर पर वापस जाता है और अपनी माँ से बोलता है कि माँ, मैं जा रहा हूँ अपने बाप रुस्तम को ढूंढने के लिए। देखो, इसकी माँ ने इसको अपने पास दुनिया से छुपाकर इसलिए रख रखा था ताकि ये इसको अकेला छोड़कर ना चला जाए। इसको समझाती है, कहती है बेटा मत जा, लेकिन वो सुनता नहीं और वो चला जाता है। लेकिन जाने से पहले अपने बेटे से ये एक सवाल पूछती है, अगर तुम्हें तुम्हारा बाप मिल भी गया तो तुम उसे पहचानोगे कैसे, या वो तुम्हें कैसे पहचानेगा? फिर वो बताती है कि ये जो तुम्हारे कंधे पे कीमती पत्थर बंधा हुआ है ना, ये तुम्हारे बाप का ही दिया हुआ है, ये दिखाना वो तुम्हें पहचान लेगा। अब दोस्तों Sohrab कुछ सैनिकों के साथ में अपने बाप रुस्तम को ढूंढने के लिए निकल पड़ता है। आपको याद होगा कि पर्सिया का राजा कौन था? के कवस। Sohrab को लगता है कि पर्सिया का राजा के कवस को नहीं होना चाहिए, बल्कि मेरे फादर रुस्तम को होना चाहिए, क्योंकि ये के कवस एक कमजोर राजा है और टोटली डिपेंडेंट है मेरे फादर के ऊपर। इसलिए ये अपने सैनिकों के साथ में जब पर्सिया में घुसता है तो घुसते ही तबाही मचाना शुरू कर देता है, मार काट करना शुरू कर देता है। के कवस ने अपनी पूरी ताकत लगा ली, एक बेस्ट से बेस्ट जनरल को भेजकर देख लिया, लेकिन कोई भी Sohrab का सामना नहीं कर पाया। इसके सैनिकों ने इसको आकर बताया कि महाराज वो शेर की तरह लड़ता है, एक एक करके हमारे सारे सैनिकों को मार रहा है, अब तो सिर्फ रुस्तम ही उसका सामना कर सकता है, रुस्तम को बुलाइए। इसी बीच Sohrab की तरफ से इसका एक मैसेज आता है। मैसेज में लिखा था कि अपने बेस्ट से बेस्ट सिपाही को भेजो, मैं उससे लड़ना चाहता हूँ, क्योंकि इसकी शर्त थी कि अगर उस योद्धा ने मुझे वन टू वन हरा दिया तो फिर मैं ये जगह छोड़कर चला जाऊंगा। अब के कवस बुलाता है रुस्तम को। बड़ी दुविधा थी, एक बाप अपने ही बेटे से लड़ेगा और उसे मालूम भी नहीं है कि वो अपने बेटे से लड़ने जा रहा है। के कवस बुलाता है रुस्तम को और सारी बात समझाता है कि एक जवान सैनिक ने परेशान कर रखा है। सारी बात सुनने के बाद रुस्तम बोलता है कि कौन है इतना बेवकूफ़ जो हमारे इतने बड़े देश पर हमला करेगा। के कवस बोलता है कि उसका नाम Sohrab है, कहते हैं शेर की तरह लड़ता है, कहता है कि सबसे बेस्ट सिपाही को भेजो, उससे लड़ना चाहता हूँ। एक बार को तो रुस्तम हिचकिचाता है कि अब मैं बूढ़ा हो रहा हूँ, कहाँ जाकर मैदान जंग में लड़ूंगा, लेकिन फिर भी अब एक ही था जो उसका सामना कर सकता था, ये रुस्तम। और फाइनली काफ़ी समझाने के बाद ये अपने घोड़े पर बैठता है मैदान जंग में उतरने के लिए। घोड़े पर बैठते ही एक पर्सन इसके पास में आता है और बोलता है कि आप जितने महान हो ना, जिस तरीके से लड़ते हो, उतना ही खतरनाक तरीके से वो जवान लड़का भी लड़ता है जिसकी दाढ़ी मूछ भी नहीं आई चेहरे पर। अब इस तरह की तारीफें सुनकर रुस्तम के दिमाग में एक बार को आता है कि काश ये लड़का मेरा बेटा होता। फाइनली रुस्तम मैदान जंग में पहुंचता है और Sohrab को आवाज़ लगाता है। जब वो Sohrab को देखता है तो एक बार के लिए उसको दुख होता है। वो कहता है कि अभी तो तुम्हारी दाढ़ी मूछ भी नहीं आई, तुम्हें क्या जल्दी है इतना मरने की? अरे अभी अभी तो तुम्हारी ज़िंदगी शुरू हुई है। अह, मेरी बात मानो, अपनी आर्मी को छोड़ो और यहीं पर्सिया में रहो मेरे बेटे की तरह। जब Sohrab सामने वाले योद्धा की भारी भरकम आवाज़ को सुनता है तो उसे लगता है यही उसके फादर रुस्तम है। Sohrab रुस्तम के पास आता है और पूछता है, आप रुस्तम हैं?
रुस्तम को लगता है कि अगर मैंने इसको बता दिया कि मैं रुस्तम हूं तो शायद ये यहां से भाग जाए, हो सकता है मेरे साथ कॉम्प्रोमाइज भी कर ले। रुस्तम बताता नहीं अपना नाम, कहता है कि तुम्हें मेरा नाम जानने की कोई जरूरत नहीं, अगर है हिम्मत तो आकर लड़ो, तैयार हो जाओ मरने के लिए, तुम्हारी मौत पक्की है। उसकी आवाज़ सुनकर काफ़ी लोग डर जाते थे, लेकिन ये एक ऐसा जवान लड़का था जो उसकी आवाज़ सुनकर डरा नहीं। Sohrab अपनी तलवार निकालता है और रुस्तम की तरफ दौड़ता है। रुस्तम और Sohrab के बीच में घमासान युद्ध होता है। एक तरफ तो पर्सियन आर्मी खड़ी थी पूरी, दूसरी तरफ Sohrab की टार्टस आर्मी जिसमें कुछ ही सैनिक थे, और सभी लोगों की आंखें दो जनों पर लड़ते हुए टिकी थी, Sohrab और रुस्तम, जो कि बाप बेटे थे। दोनों जने पूरा दिन लड़ते हैं। इसी तरह रात हो जाती है, ये पूरी रात लड़ते हैं। लड़ते लड़ते तीन दिन गुजर जाते हैं। दोनों एक दूसरे को छोड़ने वाले नहीं थे। रुस्तम के सामने आज तक इतनी देर तक कोई भी सिपाही नहीं टिक पाया था। उसे लगने लगा कि बुढ़ापे की वजह से वो कहीं हार तो नहीं जाएगा। इस छोटे से लड़के से हार जाना कितनी बड़ी इंसल्ट की बात होगी। उसकी बनी बनाई इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। सब सोचेंगे कि इतना महान योद्धा रुस्तम एक कल के लड़के से हार गया। इस ख्याल से उसके दिमाग में न जाने क्या आता है, वो जोर से अपना नाम चिल्लाता है, रुस्तम, और चिल्लाकर वो Sohrab की तरफ भागता है। Sohrab जैसे ही उसके मुंह से रुस्तम का नाम सुनता है, वो अचानक से सुनसा पड़ जाता है। उसके हाथ से तलवार गिर जाती है, शील्ड छूट जाती है। भागता हुआ रुस्तम जोर से आता है और इसकी बॉडी को अपनी तलवार से चीर देता है। Sohrab तलवार डलने के बाद में इमीडिएटली नहीं मरा, वो जिंदा था, उसकी जान बाकी थी। उसने पूछा कि आप रुस्तम हो? रुस्तम कहता है कि बेवकूफ़ लड़के, तुम एक अजनबी के हाथों मारे गए हो। Sohrab कहता है कि नहीं, आपने मुझे नहीं मारा, बल्कि वो जो नाम आपने चिल्लाया रुस्तम, मेरे बाप का नाम, उस नाम की वजह से मैं मरा हूं। रुस्तम को शौक लगता है कि मेरा तो कोई बेटा नहीं है, लेकिन Sohrab कहता है कि रुस्तम का बेटा है, मैं हूं रुस्तम का बेटा। ये बात सुनकर रुस्तम अपने घुटनों पर गिर जाता है और पूरी तरह से टूट जाता है। वो Sohrab के कंधे पर कीमती पत्थर बंधा हुआ देखता है और पहचान जाता है कि हाँ, ये सच बोल रहा है कि यही मेरा बेटा है। रुस्तम का दर्द इतना ज्यादा था, वो अपने बेटे को गले से लगाकर बहुत रोया। Sohrab मरता मरता बोल कर गया कि कम से कम हम लोग मिले तो सही, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है कि मैंने आपको देख तो लिया। मेरी बस एक आखिरी इच्छा है जो आप पूरी करोगे, आपको पूरी करनी होगी कि मुझे अपने घर में दफनाना, ऐसी जगह जहां पर आता जाता हर इंसान देखकर मुझे बोले कि ये उस इंसान की कब्र है जो रुस्तम, महान रुस्तम का बेटा था। यहीं ये कहानी खत्म होती है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम ढंग से समझ में आई होगी। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।